नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। लोग सॉल्व करेंगे आज के पेपर की आंसर की, यानी आज AIIMS NORCET का आपका पेपर हुआ है, उसी पेपर की आंसर की आज हम सॉल्व करने वाले हैं। कुछ क्वेश्चंस हमारे को मिले हैं तो वो क्वेश्चंस मैं आप लोगों को जल्दी से बता देता हूँ। बाकी जो भी क्वेश्चंस आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, जो भी बच गए हैं वो क्वेश्चंस आप हमें बता दीजिएगा ताकि हम आपको नेक्स्ट पार्ट के अंदर वो सभी रिमेनिंग क्वेश्चंस प्रोवाइड करवा सके। तो चलिए शुरुआत करते हैं और आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगी प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा। तो पहला पिक्चर जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, जिन्होंने एग्जाम दिया है उनको पता होगा, एक ऐसा पिक्चर आपको दिखाया गया होगा। कुछ लोग बोल रहे थे कि सर ऐसा पिक्चर तो दिखाया था बट वो थोड़ा सा ब्लर नज़र आ रहा था। कोई बात नहीं, देखिए यहाँ पे जो पिक्चर आपको दिखाया गया था ये था कार्बोप्रोस्ट ट्रोमेथामाइन। यहाँ पे ये पिक्चर आपको दिखा के पूछा गया था कि इसका यूज़ क्या होता है। देखिए इसका यूज़ जो है वो मेनली पीपीएच यानी पोस्टपार्टम हेमरेज में यूज़ इस इंजेक्शन का होता है, बट इसको अबॉर्शन में भी काम में लेते हैं। लेकिन पहली प्रायोरिटी जो है सबसे ज़्यादा पीपीएच में इसको काम में लिया जाता है, बाकी इसको अबॉर्शन में भी काम में लिया जाता है, बट जो एम्स मानेगा आंसर वो लगभग लगभग तय यह है कि पीपीएच को ही मानेगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा पीपीएच में ये इंजेक्शन काम में लेते हैं। चलिए पहला पिक्चर हो चुका है। कुछ पिक्चर्स जो है वो मैं आप लोगों को अभी बता रहा हूँ, बाकी कुछ पिक्चर्स जो है टेलीग्राम के थ्रू आपको बता दूंगा। बाकी जो भी क्वेश्चंस मिलेंगे उनका एक नेक्स्ट सेपरेट वीडियो के अंदर आपको और बता दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट एक आपको ट्यूबेक्टमी का प्रोसीजर दिखाया गया था और आपको पूछा गया था कि ये कौन सा प्रोसीजर है, और आपने पहली बार ऐसे प्रोसीजर के नाम पढ़े होंगे। कोई बात नहीं, ऐसा हर एग्जाम में होता है, हर बार होता है। तो देखिए ये जो प्रोसीजर था वो था आपका Palmieri procedure, modified Palmieri procedure के नाम से आपको ऑप्शन मिला होगा, तो वही प्रोसीजर आपको यहाँ पे पूछा गया था। देखिए यहाँ पे अलग-अलग स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे बताया गया है और ये वाला आपको शायद पिक्चर दिखाया गया होगा, ऐसा स्टूडेंट्स की तरफ से बताया गया है। तो ये पिक्चर आपको दिखा के पूछा गया था, तो ये है आपका पामेरी प्रोसीजर। नेक्स्ट एक आपको विटामिन ए की डेफिशिएंसी हो रखी थी और बच्चा जो था वो सेवन मंथ का था, यानी सात महीने का था, और आपको पूछा गया था कि विटामिन ए की कितनी क्या डोज उसको दी जाएगी। वैसे इसमें बहुत सारे डिटेल्स है, ये आप लोग ज़रूर याद कीजिएगा कि पहला सिम्टम क्या होता है, पहला साइन क्या होता है, पहला पैथोजेनोमिक फीचर क्या होता है। ये सारी चीज़ें विटामिन ए के रिगार्डिंग बहुत ही अच्छी अच्छी है इसमें, जो आप याद ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, जो लोग पचास हज़ार इंटरनेशनल यूनिट करके आए हैं उनका आंसर क्या है, गलत है, क्योंकि यहाँ पे आपको क्या दिया गया था, सेवन मंथ का बच्चा है, सात महीने का, छः महीने से अगर एज होती तो फिर आपका आंसर क्या जाता, पचास हज़ार इंटरनेशनल यूनिट। लेकिन यहाँ पे सात महीने का आपको बच्चा दिया गया था, तो यहाँ पे देखिए छः से बारह महीने तक के बच्चों को एक लाख इंटरनेशनल यूनिट जो है ये इतना विटामिन ए की डोज जो है दी जाती है। और अगर 12 महीने से ज़्यादा का है तो उसको 2 लाख इंटरनेशनल यूनिट डोज दी जाएगी। तो आपको कुछ स्पेसिफिक फीचर्स वगैरह दिए गए होंगे विटामिन ए की डेफिशिएंसी के, और आपको पूछा गया होगा कि कितनी क्या डोज जो है विटामिन ए की देनी है। तो जिन्होंने 1 लाख इंटरनेशनल यूनिट किया है उनका बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट एक पिक्चर दिखाते हैं, बहुत ही अच्छी पिक्चर है और आपने पहली बार देखी होगी। आपको यहाँ पे मतलब जब एग्ज़ाम आपको लिया गया था तो वहाँ पे आपको ऑप्शंस दिए गए होंगे, सॉरी मतलब सिम्टम्स बताए गए होंगे, Hutchinson's teeth, interstitial keratitis and eighth cranial damage या फिर डेफनेस। तो ये जो फीचर्स है ये ट्रायड है, मतलब तीन ट्रायड अलग अलग आपको दिखाई दे रहे होंगे और ये किसको इंडिकेट करते हैं, कंजेनाइटल सिफिलिस को। तो जिन्होंने सिंड्रोम वगैरह कुछ किया है, ऐसे ऑप्शंस मिले हैं स्टूडेंट्स की तरफ से, तो उनका आंसर तो हो गया गलत, और जिन्होंने कंजेनाइटल सिफिलिस किया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। चलिए यहाँ पे ये पिक्चर आप जो है अच्छे से इसको और, और देख लीजिए। अलग अलग यहाँ पे देखिए तीन बंदर बिठाए गए हैं, एक जो है शर्मा रहा है, दूसरा हाथ लगा के बैठा हुआ है, तीसरा जो है आ, अपने दांतों को नहीं दिखा रहा है। तो अलग अलग ये बंदर जो है तीन, इनको दिखा के भी इसको अच्छे से समझाया गया, तो इसको याद कर लेना। चलिए एक पिक्चर आपको दिखाई गई थी कुछ इस प्रकार से, फॉरसेप्स की थी। तो यहाँ पे विर्जली फॉरसेप्स, किलैंड फॉरसेप्स इस प्रकार से ऑप्शन मिले होंगे, लेकिन ये जो पिक्चर दिखाई गई थी ये पिक्चर थी कीलैंड फॉरसेप्स की। किसकी थी? के एफ, कीलैंड्स फॉरसेप्स की। ऐसी एज it is आपको पिक्चर दिखाई गई थी। बाकी जिन्होंने अदर ऑप्शंस किए हैं वो नेगेटिव मार्किंग के लिए तैयार रहे। चलिए एक पिक्चर ये देखिए, एक बच्चे का हाथ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल एक बच्चे का हाथ है छोटा सा, और यहाँ पे अलग-अलग यहाँ पे देखिए बिल्कुल रेडनेस जो है वो दिखाई दे रही है, और आपको ऑप्शन अलग-अलग मिले होंगे, इरिदमा, मॉटलिंग, बाकी दो अदर ऑप्शन और मिले होंगे। ऐसे ऑप्शंस जो है स्टूडेंट्स की तरफ से मिले हैं। तो ये जो पिक्चर दिखाई गई है ये पिक्चर है किसकी? मॉटलिंग। ये पिक्चर किसकी? मॉटलिंग की। भाई इसको क्या हो रखा है, इस बच्चे को मॉटलिंग हो रखा है। चलिए नेक्स्ट पिक्चर देखिए, यहाँ पे वैसे पिक्चर नहीं पूछी गई थी, यहाँ पे मैंने पिक्चर ऐड किया है, बट आपको सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया था कि ईसीजी में वी वन लीड जो है वो कहाँ पर प्लेस की जाती है। तो ये तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, और एक ही ऐसा ऑप्शन आपको दिया गया होगा कि राइट स्टर्नल एज जो है या फिर राइट स्टर्नम की तरफ जो है फोर्थ आईसीएस पे वी वन लीड जो है वो प्लेस की जाएगी। और ये आप सभी को पता है वी वन लीड जो होती है वो राइट साइड में होती है, बाकी सारे लेफ्ट साइड में प्लेसमेंट इन सभी लीड का होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, बाकी यहाँ पे जो भी डिटेल दी गई है वो आप अच्छे से याद जरूर कीजिएगा। ये एक पिक्चर देखिए, एज it is एक पिक्चर दिखाई गई थी कि टेम्परेचर जो है यहाँ से इतना बढ़ा, फिर वापस जो है नीचे की तरफ आया, फिर बढ़ा, फिर नीचे आ गया, फिर बढ़ा, इस प्रकार से मतलब ये कंटिन्यूसली चल रहा है। ये रिमिटेंट फीवर की आपको पिक्चर दिखाई गई थी, जिन्होंने रिमिटेंट फीवर किया है सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट एक पिक्चर देखिए, बिल्कुल एज it is आपको ये पिक्चर दिखाई गई है।
और आपको पूछा गया था कि कौन से कैथेटर है, क्या है, तो यहाँ पे ये जो पिक्चर दिखाई है वो है थ्री ल्यूमन कैथेटर। कौन सा कैथेटर? थ्री ल्यूमन कैथेटर। यहाँ पर देखिए एक, दो और तीन, ये थ्री ल्यूमन कैथेटर है। नेक्स्ट चलिए, ये इमेज बेस्ड क्वेश्चंस जो थे वैसे और भी बच गए हैं, बट मैं आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप के अंदर और बता दूंगा। बाकी जो नेक्स्ट अपन पार्ट में क्वेश्चंस देखेंगे उनके साथ में और बता दूंगा। फिलहाल यहाँ पे देखिए आई बी क्यूज यानी जो इमेज बेस्ड क्वेश्चंस है जो स्टूडेंट्स की तरफ से बताए गए हैं वो यहाँ पे देख सकते हैं। कीलैंड्स फोर्सेप्स अपन ने देख ली है। कार्बोप्रोस्ट ये जो इंजेक्शन है इसका पिक्चर अपन ने देख लिया है, जो अबॉर्शन एंड पीपीएच मेनली जो है पीपीएच में आएगा, ठीक है। मेनली पीपीएच, मोस्टली पीपीएच में काम में आता है और पीपीएच ही आपका आंसर माना जाएगा। एक लियोपोल्ड्स मैन्यूवर जो है उसकी थर्ड स्टेज जो है पावलिक ग्रिप वो आपको दिखाई गई थी, ये जैसा कि स्टूडेंट्स की तरफ से आ, सुनने में आया। नेक्स्ट थ्री ल्यूमन कैथेटर जो है वो आपको पिक्चर दिखाई गई थी, जैसे कि अपन ने देख लिया। रिमिटेंट फीवर ये अपन ने देख लिया है। मॉटलिंग की पिक्चर अपन ने देख ली है। एंड नेक्स्ट है स्केटर डॉट या फिर प्लॉट, सॉरी यहाँ पे स्केटर प्लॉट दिया गया होगा, ठीक है। स्केटर प्लॉट की जो पिक्चर है वो कुछ इस प्रकार से दी गई होगी, यहाँ पे जैसे डॉट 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 अलग अलग, ठीक है। तो ये जो पिक्चर है ये आपकी स्केटर प्लॉट को इंडिकेट करती है। अब यहाँ पे एट्रियल फ्लटर या फिर एट्रियल फिब्रिलेशन की एक ईसीजी पिक्चर दिखाई गई थी, वो पिक्चर आपको दिखाएंगे नेक्स्ट पार्ट के अंदर। नेक्स्ट देखिए पॉमेरी प्रोसीजर जो कि मॉडिफाइड पॉमेरी प्रोसीजर का आपको पिक्चर दिखाया गया था, ये भी मैंने आपको बता दिया है। एबीओ ब्लड ग्रुप का भी एक पिक्चर था, वो क्या क्वेश्चन क्या था क्या नहीं था वो भी देखेंगे आगे नेक्स्ट पार्ट के अंदर। फिलहाल आगे क्वेश्चंस जो है वो अपन देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ शॉर्ट फॉर्म वाले क्वेश्चंस पूछे गए थे जिनका पूरा मीनिंग आप लोगों से पूछा गया था। करीबन चार क्वेश्चंस ऐसे पूछे गए थे जैसा कि स्टूडेंट्स की तरफ से सुनने में आया। देखिए V D R D L, D R D L का मतलब होता है defence research and development laboratory. जिन्होंने ये किया है अच्छी बात है, जिन्होंने अदर किया है वो नेगेटिव मार्किंग करके आए हैं और जिन्होंने छोड़ दिया है उनके लिए और ही अच्छी बात है। नेक्स्ट देखिए H T M L. H T M L का मतलब होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। जिन्होंने मार्कअप या फिर मार्क वगैरह कुछ भी अलग अलग जो भी आपको ऑप्शंस दिए गए हैं उनमें से अगर और कोई ऑप्शन चूज किया है उनका आंसर गलत हो गया। यहाँ पे आपका हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज जो है एच टी एम एल का फुल फॉर्म है। नेक्स्ट देखिए G P S. G P S tracking system आप जानते ही हैं और आप सभी कहीं पर भी बैठे कहीं का भी आप नक्शा मतलब देख सकते हैं, लोकेशन कितनी क्या डिस्टेंस है सारी कुछ देख सकते हैं। वो किसका कमाल है? जीपीएस का, यानी ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम इसको कहते हैं। नेक्स्ट है हार्ट। हार्ट में H double A R T है, not heart. Heart पूछा गया था। हार्ट का फुल फॉर्म होता है highly active anti retroviral therapy. HAART का फुल फॉर्म क्या होता है? Highly active retroviral anti retroviral therapy. जिन्होंने ये किया है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट अपन ने ये क्वेश्चन देख लिया है, कंजेनाइटल सिफिलिस का ट्रायड जो है वो अपन ने देख लिया है। नेक्स्ट है एबीजी एनालिसिस से दो तीन क्वेश्चंस थे।
तो देखिए पहला क्वेश्चन ये है कि पीएच जो है 7.25 है, पीसीओ टू फिफ्टी है एंड एससीओ थ्री थर्टी है। तो देखिए एक मैंने आपको ट्रिक बताई थी, रोम रेस्पिरेटरी अपोजिट होता है एंड मेटाबॉलिक इक्वल होता है। देखिए पीएच जो है यहाँ पे क्या हो रही है, घट रही है, और एससीओ थ्री जो है, सॉरी एस सी ओ थ्री तो नॉर्मल है, लेकिन पी सी ओ टू जो है वो क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। यानी यहाँ पे क्या जाएगा, एक तो रेस्पिरेटरी में जाएगा, किस में जाएगा, रेस्पिरेटरी में। अब ये भी आपको पता है कि यहाँ पे पीएच गिरी हुई है यानी एसिडोसिस होगा, तो यहाँ पे आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, रेस्पिरेटरी एसिडोसिस। रेस्पिरेटरी एसिडोसिस के साथ में आपको पार्शियल कंपनसेटेड भी दिया गया था, तो वहीं आपको सही जवाब करना था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको एबीजी एनालिसिस से पूछा गया था कि एलिवेटेड PCO2 level जो है वो फाल्सली एलिवेटेड है, एबीजी सैंपल आप ले रहे हैं तो इसका रीज़न क्या है, इसका कारण क्या है कि वो PCO2 का लेवल बढ़ा हुआ आ रहा है। तो इसका रीज़न जैसे कि ऑप्शंस तो नहीं मिल पाए प्रॉपर, बट जितना सुनने में आया है कि टॉर्निक्वेट को लेकर बोला गया था एंड अदर भी ऑप्शंस थे। तो देखिए जो टॉर्निकेट है कि भाई टॉर्निकेट जो है वो लंबे समय तक अगर आप बांध के रखेंगे, जैसे कि आप सभी को पता है जब भी ब्लड सैंपल लिया जाता है टॉर्निक्वेट का यूज़ किया जाता है और जैसे ही सैंपल लेते हैं तुरंत उसको हटा देते हैं। लेकिन अगर लंबे समय तक आप टॉर्निक्वेट को यूज़ करेंगे और फिर आप अगर ब्लड सैंपल लेंगे तो फाल्सली PCO2 का लेवल बढ़ा हुआ मिलेगा। तो टॉर्निकेट से रिलेटेड कुछ ऑप्शंस था, तो जिसको याद हो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। ऐसा कुछ ऑप्शन मिला है कि भाई प्रोलोंगेशन यूज़ ऑफ टॉर्निकेट और बाकी क्या था। तो टॉर्निकेट जो है वो अगर लंबे समय तक यूज़ करते हैं तो ऐसा आपको देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट देखिए डाइसल्फिराम थेरेपी रिएक्शन। भाई एक पेशेंट है जिसको डाइसल्फिराम थेरेपी दी जा रही है और उसको उसकी आ, मतलब उसके बाद में मतलब डाइसल्फिराम थेरेपी उसको दी जा रही है, उसके बाद में उसने वाइन पी है, ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछा गया था और उसको कुछ रिएक्शंस जो हुई है उसकी वजह से जो साइड इफेक्ट्स जो है देखने को मिले हैं, तो ये किसको इंडिकेट कर रहा है, ऐसा कुछ कुछ क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ पे डी एंड ई रिएक्शन हुई है, मतलब ड्रग एंड एथेनॉल रिएक्शन। इधर उसने वाइन पी ली मतलब दारू पी ली और इधर उसने गोली ले ली, तो दोनों की रिएक्शन होकर क्या होगी, drug and ethanol reaction, D and E reaction. Next देखिए थेरेपी यूज इन फियर, यानी कि एक क्वेश्चन था जैसा कि सुनने में आया कि फियर एक पेशेंट को हो रखा है और अलग-अलग जो है उसका मतलब खूब लंबी प्रोसेस वगैरह दे रखी होगी क्वेश्चन के अंदर, बट कुल मिला के फीवर से रिलेटेड वो क्वेश्चन था कि उसको फियर हो रखा है तो उसके ट्रीटमेंट के लिए एज ए नर्सिंग ऑफिसर क्या करेंगे। तो देखिए जो सिस्टमिक डिसेंसिटाइजेशन थेरेपी है वो फियर के पेशेंट को दी जाती है जिससे कि उसका फियर जो है उसको रिलीफ किया जा सके। तो सिस्टमिक डिसेंसिटाइजेशन आपका यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। बाकी जो कंप्लीट क्वेश्चन है जैसा एज इट इज पूछा गया है वैसे क्वेश्चंस भी हम लेकर आएंगे, बट वो आपको नेक्स्ट पार्ट के अंदर मिलेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Giving an electrical shock to consume every time they see a cigarette, यानी ये इनकम्प्लीट क्वेश्चन है, बट क्वेश्चन ऐसा पूछा गया था कि एक पेशेंट स्मोकिंग करता है, सिगरेट को जो है सिगरेट का स्मोकिंग करता है और उसको जो है सिगरेट स्मोकिंग स्टॉप करनी है, तो उसके लिए जो है इलेक्ट्रिकल शॉक वगैरह जो है दिया जा रहा है, ऐसा करके कुछ क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये जो थेरेपी थी इसका क्या नाम था, इस प्रकार से आपको सवाल पूछा गया था। ये एवर्जन थेरेपी का ही पार्ट है जिसको स्मोकिंग थेरेपी, स्मोकिंग एवर्जन थेरेपी के नाम से जाना जाता है। तो ये एवर्जन थेरेपी का एक सवाल पूछा गया था और एवर्जन थेरेपी आपको यहाँ पे सही जवाब करना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पेरिस पैरालंपिक जो अभी अभी हुए हैं कंप्लीट, इसमें इंडिया ने कितने क्या गोल्ड मेडल जीते हैं, तो ये अभी रिसेंटली का सवाल था और टेलीग्राम ग्रुप के अंदर पहले से ये प्रोवाइड करवा दिया गया था। तो सेवन गोल्ड मेडल अभी अभी जो पेरिस पैरालंपिक चले हैं उनमें सेवन गोल्ड मेडल जो है इंडिया ने जीते हैं। First Indian women won Olympic medal. भाई देखो ऐसा कुछ क्वेश्चन था कि गोल्ड मेडल जो है सबसे पहले ओलंपिक में कौन सी महिला ने जीता है, पहली वो महिला जिसने गोल्ड मेडल जीता है। देखिए मैरी कॉम जो है वो आपका यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए ऑटोनोमिक डिस डिसरिफ्लेक्सिया के सिम्टम को लेकर सवाल पूछा गया था कि एक पेशेंट है जिसको ऑटोनोमिक डिसरिफ्लेक्सिया हुआ है और क्या उसमें देखने को मिलेगा। तो एक तो देखो हाइपरटेंशन होगा, ब्लड प्रेशर जो है वो बढ़ा हुआ होगा और ब्लड प्रेशर बढ़ेगा यानी कि ब्रेडिकार्डिया भी इसमें देखने को मिलेगा। तो हाइपरटेंशन एंड ब्रेडिकार्डिया दोनों कंडीशन ऑटोनोमिक डिसरिफ्लेक्सिया के पेशेंट के अंदर देखने को मिलेगी। बाकी क्वेश्चन कैसा था, कितना लेंथी था, वो तो आप ही जान सकते हो जिन्होंने एग्जाम दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पोषण माह सेलिब्रेट, यानी जो पोषण माह अभियान है वो कौन से महीने में क्या सेलिब्रेट किया जाता है। जैसे ब्रेस्ट फीडिंग जो है अगस्त में सेलिब्रेट की जाती है, वैसे पोषण माह जो है वो कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो अभी महीना चल रहा है सितंबर का और सितंबर में ही इसको सेलिब्रेट किया जाता है। चलिए वहीं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वंदे मातरम स्कीम। एक वंदे मातरम स्कीम को लेकर क्वेश्चन पूछा गया था, ऑप्शंस क्या थे वो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। लेकिन जो वंदे मातरम स्कीम है इसका मेन जो मोटिव है, जो पर्पज़ है वो क्या है, improve antenatal and postnatal care. Antenatal और पोस्टनेटल केयर को इम्प्रूव करना ही वंदे मातरम स्कीम का पर्पज़ है। बाकी जो ऑप्शंस आपको पूछे गए हैं वो ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था स्टूडेंट्स की तरफ से बताया गया है कि एक पेशेंट है जिसका ब्लड प्रेशर एक सौ अस्सी बाई एक सौ दस है, यानी कि हाइपरटेंशन का पेशेंट है। उस पेशेंट को एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग जो है वो दी जाती है और कुछ समय बाद यानी कि करीबन तीस मिनट के बाद में उस पेशेंट को वापस से असेस किया जाता है वाइटल साइन, तो उसका ब्लड प्रेशर एक सौ बीस बाई अस्सी आता है। तो बताइए यहाँ पे एज ए नर्सिंग ऑफिसर आप नेक्स्ट क्या एक्शन लेंगे, ऐसा कुछ करके क्वेश्चन पूछा गया था। तो देखिए यहाँ पे आपको कुछ ज़्यादा एक्शन लेने की ज़रूरत नहीं है भाई, जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर है या फिर डॉक्टर है उनको इन्फॉर्म करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ना ही एंटी हाइपरटेंसिव डोज को बढ़ाने की ज़रूरत है। ऐसे कुछ ऑप्शंस थे शायद जैसे कि सुनने में आया। तो यहाँ पे देखिए जो आपको काम करना है वो क्या करना है, reassess after 15 minute vital signs, यानी जो ब्लड प्रेशर आप असेस कर रहे हैं वो 15 मिनट बाद से 15 मिनट बाद में वापस से रीअसेस करना है, ये आपकी नर्सिंग प्रायोरिटी रहेगी। चलिए डबल चेक बाय नर्स कुछ करके सवाल पूछा गया था कि डबल चेक करना है, ड्रग्स के कुछ नाम दे रखे थे, कुछ तीन एंटीबायोटिक्स का नाम दे रखे थे और एक एंटीकोएगुलेंट का नाम दे रखा था जिसका नाम था हिपेरिन। देखिए जो एंटीबायोटिक्स है उनमें डबल चेक यानी नर्स, दो नर्स को चेक करने की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन हिपेरिन जो है उसमें दो नर्स को चेक करने की ज़रूरत होती है। तो डबल चेक जो है वो कौन से ड्रग के लिए करना था, हिपेरिन के लिए। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in blood donor gold standard H B test, शायद इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया था कि ब्लड डोनेट जो करते हैं, ब्लड जो डोनर होते हैं उनमें हीमोग्लोबिन का टेस्ट किया जाता है, उसके लिए कौन सा गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट है, तो उसके लिए टेस्ट होता है A H A. A H A, A H A आपको दिया गया होगा। ए एच ए की फुल फॉर्म भी यहाँ पे सबसे नीचे लिखी हुई है, अगर आपको नहीं पता है तो ऐसा कुछ आपको दिया गया होगा ऑप्शन में, ऑटोमेटेड हिमेटोलॉजी एनालाइजर। तो देखिए जो ऑटोमेटेड हिमेटोलॉजी एनालाइजर है ये गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट होता है ब्लड डोनर्स के लिए। नेक्स्ट वही क्वेश्चन पूछा गया था, पिछली बार भी क्वेश्चन पूछा गया था as it is, oropharyngeal airway contraindications, जो ओरोफेरेंजियल एयरवे है वो किन में कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है, और यहाँ पे आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, बेस स्कल फ्रैक्चर। स्कल फ्रैक्चर को लेकर आपको ऑप्शन मिला होगा, वहीं आपको सही जवाब करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे जीके वैसे साइंस का क्वेश्चन है, papaya are yellow due to, papaya यानी जो पपीता होती है उसका कलर येलो होता है किसके कारण, क्रिके क्रिकाजेंथिन, क्रिकाजेंथिन इसमें प्रेजेंट होता है जिसकी वजह से पपैया का कलर कैसा होता है, येलो। चलिए वी वन लीड की मैंने आपको पिक्चर दिखा दी है, fourth I C S at right of sternum में जो है इसको प्लेस किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, टंग थ्रस्टिंग सीन इन, यानी कि सीजर का एक टाइप था और उसमें टंग थ्रस्टिंग जो है बच्चे को हो रही थी। अब आपको बताना था कि किस टाइप के सीजर में देखने को मिलता है, तो आपका सही जवाब हो जाएगा मायोक्लोनिक सीजर, जिन्होंने किया है बिल्कुल सही जवाब किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, delusion of grandiosity and delusion of persecution. देखो दोनों से यहाँ पे सवाल पूछा गया था, जैसे कि स्टूडेंट्स ने बताया डिल्यूजन ऑफ ग्रैंडियोसिटी में क्या होता है, जो भी पर्सन होता है वो अपने आप को सबसे महान समझता है, यानी कि वही है सब, सब में मतलब यूनिक अपने आप को समझता है कि जो भी हूँ मैं ही हूँ, मेरे सिवा वो कुछ भी यहाँ पे धरती पे नहीं है। वो ग्रैंडियोसिटी होती है, सिर्फ और सिर्फ उसकी क्या होती है वो ग्रैंडियोसिटी। एक आपको डिल्यूजन ऑफ प्रोसिक्यूशन का सवाल भी पूछा गया था स्किज़ोफ्रेनिया का पेशेंट को लेकर, और वहाँ पे पूछा गया था कि पेशेंट जो है वो उसको ऐसा लगता है कि वो कोई ना कोई उसको किल करने वाला, उसको मारने वाला है। तो ये जो है डिल्यूजन ऑफ प्रोसिक्यूशन को इंडिकेट करता है। इस प्रकार से दो आपको सवाल ग्रैंडियोसिटी एंड डिल्यूजन मतलब प्रोसिक्यूशन, दोनों मतलब डिल्यूजन से दो सवाल एज इट इज़ आपको वहाँ पे पूछे गए थे। चलिए एक क्वेश्चन और भी पूछा गया था जैसा कि हमें मिला है, कि एक पेशेंट है जो बार बार हैंड वॉशिंग करता है तो ये किस डिजीज़ को इंडिकेट करता है, इस प्रकार से सवाल था। शायद लंबा पूरा पूछा गया होगा, बट जितना हमें मिला है उतना मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि फ्रिक्वेंटली हैंड वॉशिंग करा है, बारी बारी से हाथ धो रहा है, तो उसको क्या हो सकता है, ओसीडी, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर। तो ओसीडी का वो मरीज है, इसलिए वो फ्रिक्वेंटली हैंड वॉशिंग कर रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, anti depressant side effect nursing action, यानी कि ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था कि एक पेशेंट है जो कि एंटी एंटी डिप्रेसेंट ड्रग खा रहा है वन वीक से और उसको कुछ साइड इफेक्ट जो एंटी डिप्रेसेंट के आते हैं वो साइड इफेक्ट्स उसमें देखने को मिले हैं, ऐसी कंप्लेन वो यहाँ पे की है। अब बताइए एज ए नर्सिंग ऑफिसर आपका क्या एक्शन रहेगा। तो आप सभी को पता है एंटी डिप्रेसेंट जब भी किसी पेशेंट को चालू की जाती है फिर स्टार्ट की जाती है तो उसका जो इफेक्ट आता है वो दो से चार वीक बाद आता है, और पेशेंट को भी कितना दिन हुआ है, एक वीक। जैसा कि आपने क्वेश्चन बताया है कि एक वीक उसको एंटी डिप्रेसेंट लेते हुए हुए हैं, तो यहाँ पे मतलब दो से चार वीक में तो उसके डिप्रेशन को रिलीव मिलना चाहिए था, इसका एक्शन प्रॉपरली होता दो से चार वीक में, लेकिन वो आपको एक वीक की कहानी बता रहा था। तो यहाँ पे जो आपका सही जवाब रहेगा, नर्सिंग एक्शन जो आपका रहेगा वो रहेगा take two to four week depression minimise and S E यानी साइड इफेक्ट डिमिनिश्ड। देखिए आपको यहाँ पे नर्सिंग एक्शन यही था, ये आपको बताना था पेशेंट को कि आप दो से चार वीक तक जब ये दवाइयाँ आप लेंगे तो आपका जो डिप्रेशन जो आपको हो रखा है वो आपका क्या हो जाएगा, मिनिमाइज हो जाएगा, और ये जो साइड इफ़ेक्ट्स आपके आ रहे हैं वो भी क्या हो जाएंगे, डिमिनिश्ड हो जाएंगे। तो ये आपका यहाँ पे प्रायोरिटी नर्सिंग एक्शन था। ठीक है, बाकी कंप्लीट क्वेश्चन जिसको पता है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर डाल सकता है। नेक्स्ट पार्ट में अगेन इसको फिर से समझ लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, Asymmetrical Moro reflex due to, ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछा गया था कि एक बच्चा हुआ है और उसको एसिमेट्रिकल मोरो रिफ्लेक्स जो है एट बर्थ पे देखने को मिल रहे हैं, तो किसके कारण हो सकता है। अ, शायद फोर्सेप्स डिलीवरी को लेकर ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछा गया था जैसा कि सुनने में आया। और तो यहाँ पे आपका जो सही जवाब होगा वो क्या होगा, injury of the brachial plexus. Brachial plexus में इंजरी होने की वजह से एसिमेट्रिकल मोरो रिफ्लेक्स जो है बच्चे में देखने को मिल रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, bell of stethoscope place at, ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछा गया था कि स्टेथोस्कोप से, अ, ब्लड प्रेशर, अ, चेक कर रहे हैं तो जो बेल वाला पार्ट है वो किस जगह पर, यानी कि जब आप ब्लड प्रेशर लेते हैं तो बेल स्टेथोस्कोप से आप साउंड भी सुनते हैं, तो वो कहाँ से सुनेंगे आप, ब्रेकियल आर्टरी से। ये बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया था। एक आपको क्वेश्चन पूछा गया था injection vitamin K given I am using, यानी कि एक बच्चा है जिसको, अ, विटामिन के का इंजेक्शन लगाना है और इंजेक्शन आप लगाएंगे तो सीधी सी बात है आप निडल भी यूज़ करेंगे, तो आपको पूछा गया था कौन से गैस की निडल जो है विटामिन के इंजेक्शन में यूज़ ली जाती है। यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स gauge, 26 gauge की जो है आपको सिरिंज लेनी थी। तो ये कुछ क्वेश्चंस हमें मिले हैं, बाकी जो रिमेनिंग क्वेश्चंस है वो अपन नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे और कोशिश करेंगे कि एज इट इज़ जैसे आपको क्वेश्चंस पूछे गए हैं वैसे क्वेश्चंस मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊँ। तो जो भी क्वेश्चंस अपन ने पढ़ लिए हैं, हो सकता है ये क्वेश्चंस भी आपको मैं प्रॉपर जिस टाइप से एम्स ने क्वेश्चंस पूछे हैं उसी प्रकार से मैं आपको ये क्वेश्चंस प्रोवाइड करवाने की कोशिश ज़रूर करूँगा। नेक्स्ट पार्ट भी आप ज़रूर देखना, ये पार्ट आप कंप्लीट देख ही चुके हैं और अपने साथी लोगों को वीडियो की लिंक शेयर ज़रूर करना। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलना, ताकि आपको नेक्स्ट पार्ट की अपडेट जल्द से जल्दी मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए thank you so very much.